क्या हाल है साथियों, मैं Vikas Tomar, आप लोग के अपने trustworthy channel CollectiveStudyForSuccess पे आप लोगों का स्वागत है। देखिए यहाँ पे Indus Water Treaty 1960 में जो आई थी उसमें कुछ चेंजेस करने के लिए भारत ने बोला है। ठीक वही pakistan लगातार जो है कुछ ना कुछ जो भी भारत के हिस्से में जो ईस्टर्न पूर्वी रिवर्स हैं उनमें कुछ ना कुछ काम करते हैं तो वो, या फिर वेस्टर्न में तो वो जो है कुछ ना कुछ आपत्तियां जताते रहते तो वो अपना काम करते रहते। तो इस बार कुछ चेंजेस करने की बात करी गई Indus Water Treaty का। बिल्कुल यहाँ पर हम लोग एक एक चीज़ जानेंगे, बिल्कुल ए टू लेकर जेड तक। ठीक, कब बना, किसके बीच में बना, कितने इसमें आर्टिकल अनुच्छेद है, कौन सा कमीशन होता है, कोई डिस्प्यूट है तो किस तरीके सॉल्व होता है, ये सारी चीज़ें इसमें देखने वाले हैं। ठीक है, सब में और आखिरी में कुछ क्वेश्चन भी जो पिछले साल upsc ने पूछे और इस साल कुछ पूछ सकता है उसके बारे में भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। देखिए पहली चीज़ तो ये है कि वर्ल्ड बैंक की अध्यक्षता में, मध्यस्थता में, मीडिएशन में India और pakistan के बीच में जब बंटवारा हो गया तो ये एक इंडस रिवर बेसिन जो था वो उस इंडस एक रिवर है, ठीक है, इंडस एक रिवर है जिसकी पांच और सहायक नदियां, ये सब पूरा मिला के इंडस बेसिन बनाता है। ठीक, और इसमें जो है तीन जो पश्चिमी रिवर्स हैं, इंडस, झेलम और चिनाब, ठीक, इस पे एक्सक्लूसिव राइट दे दिया गया वर्ल्ड बैंक की अध्यक्षता में pakistan को। ठीक, क्योंकि जब बंटवारा हमारा हो गया तो ये जो रिवर बेसिन था इसको देख रहे हो बीच से काटा हुआ है ऐसे, ठीक है, India ये इधर pakistan ये, तो अब इसका बंटवारा करना जरूरी था, एक एग्रीमेंट पे आना जरूरी था, क्योंकि pakistan का रिवर जो वाटर की रिक्वायरमेंट है वो बहुत कुछ डिपेंडेंट है इसी सिंधु रिवर बेसिन या फिर इंडस रिवर बेसिन के ऊपर ही। ठीक है, तो ये भारत की एक जो है बड़प्पन है, या फिर आप ये कह सकते हैं कि ह्यूमैनिटी या ह्यूमनिज्म के बेसिस पे कि pakistan के तीन बार जो है वॉर करने के बाद भी, एग्रेशन दिखाने के बाद भी, ठीक, आपका जो कारगिल का कॉन्फ्लिक्ट था उसके बाद भी और पुलवामा उरी कितने अटैक के बाद भी भारत ने कभी कुछ नहीं बोला। छह दशकों में ये जो ट्रीटी है वो सरवाइव कर गई। ठीक, और अभी जो है पहली बार इसमें कुछ संशोधन करने की बात कही जा रही है। कैसे संशोधन होता है, क्या होता है, वो सब भी देखेंगे। तो मेन मेन जो चीज़ है वो आपको ये समझ में आ गई। इंडस, झेलम, चिनाब जो है आपका पश्चिमी, और ये pakistan को दी गई, और रवि, ब्यास, सतलज जो है जो भारत के पक्ष में दी गई। भारत इस पे कुछ भी बना सकता है। ऑफ कोर्स कि जो अब इंडस, झेलम, चिनाब जो यहाँ भारत के बॉर्डर के अंदर है, उसी में मान लीजिए कोई यूज़ कर रहा है, वो उस पर कोई डैम वैम बना रहा है, तो उस पर मतलब अपनी बॉर्डर के अंदर ही कर सकता है, अब यहाँ पे तो ना कर पाएगा। ठीक है, तो ये पूरा इसका जो है एक्सक्लूसिव राइट है सतलज, ब्यास, रवि पे। वेस्टर्न रिवर्स में आप समझिएगा, यहाँ पर जो बॉर्डर के अंदर भारत के आता है वहां पर run of the river power plant बना सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है रन ऑफ द रिवर। इसमें क्या है कि कोई नदी ऐसे जा रही है, ठीक है, आपकी मान लीजिए झेलम, झेलम है, जैसे किशन गंगा बनाया गया है यहाँ पे नीलम, ठीक है, तो ये नदी जो चैनल है इस नली में र, नदी में run of the river dam Bharat बना रहा है किशन गंगा, जो कि अलाउड है, ठीक, सब पे कंडीशन की बात है, लेकिन ये अलाउड है। रन ऑफ द रिवर क्या होता है? अब इसमें क्या है कि पानी के फ्लो को बिल्कुल बिना रोके हुए और बहुत ही लिमिटेड स्टोरेज करते हुए, जो कि अलाउड है, करते हुए यहाँ पर इसके चैनल को इन्होंने ऐसे करके यूँ ऐसे, मान लीजिए भारत ने जो है इसको ऐसे चेंज किया, ठीक है, हल्का सा पानी का बहाव बना रहा, लिमिटेड स्टोरेज बने रहे, यहाँ पे टरबाइन लगा दी, टरबाइन से पानी से बिजली बना ली और ये पानी देखिए इसका फ्लो रुका नहीं, फिर से नदी में चला गया। तो ये अलाउड है और ये झेलम पर और जो है भारत ने किशन गंगा नाम से डैम पे बना रहा है, इस तरीके से यूज कर सकता है, ये अलाउड है ट्रीटी के अंदर, ठीक। तो इस पे जो है pakistan को दिक्कत हो जाती है कि अरे पानी रोके ले रहे हैं, हमारे यहाँ सूखा पड़ जाएगा, ये पड़ जाएगा, वो पड़ जाएगा। रोकना होता तो रोक लेते, लेकिन भारत ऐसा करता नहीं है, ये सब काम नहीं करता है जैसे कि pakistan करता आया है, ठीक है। तो ये मेन बात थी। अब इसे कुछ facts देख लेते हैं। अ, कराची में साइन हुई थी ये ट्रीटी, ठीक है, india में नहीं, कराची में साइन हुई थी। अ, फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान जो उस समय के प्र-, प्र-, प्रेसिडेंट थे और जवाहरलाल नेहरू india के प्राइम मिनिस्टर थे, उन दोनों के बीच में जो है ये साइन किया गया था वर्ल्ड बैंक की मध्यस्थता में, डब्ल्यू ए बी इलिफ करके थे, ठीक, सितंबर उन्नीस सितंबर 1960 को। और ये जो है इफेक्टिव मतलब प्रभावी हुआ था 1 अप्रैल से, 1 अप्रैल 1961 होगा ऑब्वियसली, ठीक है। इसके अंदर एक प्रस्तावना है, देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों ही ये पीडीएफ दे दी गई है पेड ग्रुप में, पीडीएफ नहीं मिलेगी लेकिन वीडियो में, अ, इंग्लिश में मैं समझा रहा हूँ, लेकिन हिंदी का कहीं पे भी जरूरत पड़ेगी तो मैं बता देता हूँ। उसे प्रियम्बल यानी प्रस्तावना, 12 अनुच्छेद आर्टिकल और 8 डिटेल एनेक्सचर्स इसमें दिए गए हैं। इस ट्रीटी के अंदर, संधि के अंदर बात हो रही है, ठीक। इसके अंदर सारा एब्सोल्यूट कंट्रोल दिया गया है ईस्टर्न रिवर पे, रवि ब्यास सतलज पे भारत को, और pakistan को भी अनरिस्ट्रिक्टेड यूज़ करने के लिए बोला गया है पश्चिमी रिवर्स पे, इंडस, झेलम और चिनाब पर। फिर कुछ मतलब परमिटेड यूज़ भारत कर सकता है, जो कि मैंने यहाँ पे बता दिया। अब इसमें जो ट्रीटी है उसमें एक कमीशन बनाने की बात कही गई है और ये कमीशन ने बहुत अच्छा काम किया है 6 दशकों में, कितने वॉर हुए कोई इसमें इसको हटाया नहीं गया। अभी pakistan जो है लगातार क्या कर रहा है, ये किशन गंगा और रातले डैम पे जो है ये सीधे पहुंच गया है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो कि हेग में है, permanent court of arbitration Hague में पहुंच गया। ये तरीका सही नहीं है, क्यों, इसके बारे में पहले बात कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो ऐसा है कि अभी भारत ने ये बराबर से, अ, ये pakistan कर रहा था कि ये किशन गंगा और रातले गलत है, ठीक, तो इसको डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने का तरीका है, वो तरीका इन्होंने माना नहीं, सीधे कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन पहुंच गए, ठीक है। तो भारत ने कहा कि हम कुछ लीगल इस ट्रीटी में चेंज करना चाहते हैं और उनको 90 दिन का जो है इसके लिए समय दिया है pakistan को, ठीक। तो ये जो चेंज हो सकता है, संशोधन हो सकता है, वो हो सकता है आपका आर्टिकल 13 सब क्लॉज 3 Indus Water Treaty के अंतर्गत, ठीक, जिसमें कहा गया है टाइम टू टाइम जो है मॉडिफाई किया जा सकता है ड्यूली रेटिफाइड ट्रीटी, ठीक है, ड्यूली रेटिफाइड ट्रीटी मतलब यह है इस ट्रीटी के लिए दोनों ही india pakistan क्या है, एक लॉ बनेंगे और उस पर साइन होगा, ठीक है। तो ये जो है ट्रीटी संशोधित मानी जाएगी दोनों गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक। तो ये चीज़ है। अभी यहाँ पर आ, क्या प्रोसेस फॉलो करना चाहिए था pakistan को, जो उसने ये शिकायत दर्ज कराते समय कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन पहुँच गए तो नहीं किया, वो प्रोसेस समझ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। इस पे एक स्टैंड अलोन क्वेश्चन अलग से बनाते हैं, ठीक। फिर अपना परमानेंट कमीशन क्या काम करता है उसकी भी बात समझ लेंगे। देखिए यहाँ पर आसान भाषा में समझिए तो अगर दोनों गवर्नमेंट के बीच में कोई भी आ, कोई भी विवाद, कोई क्वेश्चन है, ठीक, ये तीन स्टेप का डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म है, ठीक। तो पहले लेवल पे क्या होता है ये समझ लेते हैं, ये तीन लेवल है, ठीक। या फिर इसको अगर हम ऐसे करें, सॉरी, इसको अगर हम ऐसे करें, पहला लेवल, दूसरा लेवल और तीसरा लेवल। तो पहले लेवल पे क्या होता है कि क्वेश्चन बोला जाता है कि कोई क्वेश्चन है, मान लीजिए pakistan को हमारे डैम पे या जो भी है, ठीक, तो उस पर कोई क्वेश्चन है तो परमानेंट कमीशन रिजॉल्व करता है दोनों गवर्नमेंट के साथ में मिलकर, पीसी रिजॉल्व करता है दोनों गवर्नमेंट के बीच में, ठीक। मान लीजिए रिजॉल्व नहीं हुआ तो अब हम आएँगे सेकंड लेवल पे। यहाँ पर क्या होगा कि अनरिजॉल्व जो भी क्वेश्चन है या फिर जो डिफरेंसेस हैं उनको फिर एक न्यूट्रल एक्सपर्ट के पास रखा जाता है, ध्यान रखिएगा नाम, न्यूट्रल एक्सपर्ट के पास भेजा जाता है। वो कौन होगा यहाँ पर? वर्ल्ड बैंक वाला ही होता है ज़्यादातर, ठीक है, वर्ल्ड बैंक का होता है, उसके बाद भेजा जाएगा। तो किशन गंगा और रातले में, अब यहाँ पे संदर्भ भी समझ लेते हैं, किशन गंगा और रातले वाले केस में पहले pakistan बोला था न्यूट्रल एक्सपर्ट की बात, अब जब यहाँ नहीं हुआ तो यहाँ पहुँचना चाहिए था, बिल्कुल ठीक कर रहा था, ठीक है, india वाले भी उस पर जो है जवाब दे रहे थे, कर रहे, बात हो रही थी, लेकिन वहाँ पर कुछ हुई नहीं बातचीत और सीधे pakistan फिर पहुँच गया तीसरे चरण पे, जो कि होता है आर्बिट्रेशन के थ्रू जो है सही, मतलब क्योंकि अब यहाँ पे जो क्वेश्चन था, डिफरेंसेस थे अनरिजॉल्व, वो अब फिर यहाँ पे तीसरे लेवल पे जब पहुँचते हैं तो उनको पहली बात तो बोला जाता है डिस्प्यूट, ठीक, और इस डिस्प्यूट को जो है उस पर क्या उसका इंटरप्रिटेशन देना है, उसके लिए आर्बिट्रेशन की जरूरत पड़ती है। कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो हेग में है परमानेंट, pakistan यहाँ पे कुछ किए बगैर, यहाँ पे बातचीत किए बगैर सीधे यहाँ आर्बिट्रेशन चला गया। इसी पे india ने कहा है कि भैया कुछ हमें संशोधन करना पड़ेगा कि अपने ट्रीटी में कि इस तरीके से आप ये अपनी मनमानी एक तरफा नहीं कर सकते हो, कभी भी आप जो है हमारी शिकायत जो है करते रहते हो, बल्कि हम हमेशा कोऑपरेट करते हैं, ये वाली बात है, ठीक। तो पहली चीज़ है क्वेश्चन होता है, परमानेंट कमीशन लेवल पे हो सकता है। दूसरे अगर तब भी वो क्वेश्चन रिजॉल्व नहीं होता है तो वो आपका चला जाता है सेकंड लेवल पे, जहाँ पे न्यूट्रल एक्सपर्ट वर्ल्ड बैंक का एक निर्धारित किया जाता है, वहाँ पे बातचीत होती है। अगर वहाँ से भी ये क्वेश्चन रिजॉल्व नहीं होता तो वो डिस्प्यूट बदल जाता है, फिर आर्बिट्रेशन उस पर करना पड़ता है, ठीक। तो ये वाली चीज़ है, ठीक। इसमें देखिए परमानेंट कमीशन जो है इसके बारे में थोड़ा सा अलग से जान लेते हैं, ये वाला क्वेश्चन अलग से बन सकता है। परमानेंट कमीशन में क्या है कि ये इनको रेगुलरली मीट करना होता है कम से कम एक बार साल में। इसके जो फंक्शन है वो ये है कि इसको study करना होता है, रिपोर्ट करता हुआ करना होता है दोनों गवर्नमेंट को, कोई अगर प्रॉब्लम आ रही है वाटर जो रिवर्स के उनसे संबंधित। कोई डिस्प्यूट है तो उसको वाटर शेयरिंग से संबंधित उसको सॉल्व करना होता है, जैसे कि हमने ऊपर देखा, ठीक, पहले चरण वाले में। दो, अरेंज करना होता है टेक्निकल विजिट प्रोजेक्ट साइट्स पे, क्रिटिकल रिवर हेड वर्क्स पे, ठीक, भैया विजिट pakistan वाले india में कर रहे हैं, india वाले pakistan में जाकर कर रहे हैं, ठीक है। To undertake once in every, हर पाँच सालों में एक जनरल टूर ऑफ इंस्पेक्शन करना होता है, ठीक है, और जो प्रोविजंस हैं इस ट्रीटी के उसको कार्यान्वित यानी कि इम्प्लीमेंटेशन करवाना होता है। तो ये Indus Water Treaty बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी प्रकार से मैंने आप लोगों के लिए कल कॉर्पोरेट गवर्नेंस का एक वीडियो बनाया था, वो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है, आपको आ, मिल जाएगा हमारे चैनल पे। आप लोग को जैसे सर्च करना है Indus Water Treaty, तो आप लिखा करिए Indus Water Treaty CSFS Vikas Tomar, या फिर CSFS भी लिख दोगे तब भी मिल जाएगा। Indus Water Treaty बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैंने एक, आ, एक एग्जाम्पल के माध्यम से केस स्टडीज़ किस तरीके से आपको सॉल्व करनी है या किस तरीके से बनती हैं, हमारा क्या अप्रोच होना चाहिए, क्या पर्सपेक्टिव होती है, तो वो भी बताया है। तो वो भी वीडियो जरूर देख लीजिएगा, बहुत ज़्यादा लाभदायक होगा एथिक्स के पेपर में खास तौर पे, जहाँ पे आधे मार्क्स तो भैया केस study के ही आते हैं, ठीक है ना, टोटल मार्क्स में से, तो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और एथिक्स बहुत हाई स्कोरिंग पेपर और बहुत लो स्कोरिंग पेपर भी हो सकता है अगर आपका अप्रोच सही नहीं है तो, ठीक है। अगर आप लोग पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक शेयर करिए, इससे एक हमें motivation, एक मनोबल हमारा बढ़ता है ताकि आप लोग के लिए और अच्छा से अच्छा कंटेंट लाते रहने के लिए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।